पांचमा अध्याय धुन्दुकारी को प्रेत योनी की प्राप्ती और उससे उद्धार सूत जी कहते हैं शौनक जी पिता के वन चले जाने पर एक दिन धुन्दुकारी ने अपनी माता को बहुत पीटा और कहा बता धन कहां रखा है नहीं तो अभी तेरी लुवाठी से खबर लूँगा उसकी इस धमकी से डरकर और पुत्र के उपद्रमों से दुखी होकर वह रात्र के समय कुए में जागिरी और इसी से उसकी मृत्य हो गई योगनिष्ठ गोकर्ण जी तीर्थ यात्रा के लिए निकल गए उन्हें इन घटनाओं से कोई सुख या दुख नहीं होता था क्योंकि उनका न कोई मित्र था न शत्रू धुन्दुकारी पांच वेश्याओं के साथ घर में रहने लगा उनके लिए भोग सामगरी जुटाने की चिंता ने उसकी बुद्ध नश्ट कर दी और वह नाना प्रकार के अत्यनत क्रूर कर्म करने लगा एक दिन उन कुलटाओं ने उससे बहुत से गहने मांगे वह तो काम से अंधा हो रहा था मौत की उसे कभी याद नहीं आती थी बस उन्हें जुटाने के लिए वह घर से निकल पड़ा वह जहां तहां से बहुत सा धन चुरा कर घर लोटाया तथा उन्हें कुछ सुन्दर वस्त्र और आभूशन लाकर दिये चोरी का बहुत माल देखकर रात्री के समय स्त्रियों ने विचार किया कि यह नित्य ही चोरी करता है इसलिए इसे किसी दिन अवश्य राजा पकड़ लेगा राजा यह सारा धन चीन कर इसे निश्चे ही प्राण दंड कर जब एक दिन इसे मरना ही है तब हम ही धन की रक्षा के लिए गुप्त रूप से इसको क्यों नमार डालें इसे मार कर हम इसका माल मत्ता लेकर जहां कहीं चली जाएंगी ऐसा निश्चे कर उन्होंने सोय हुए धन्दुकारी को रस्यों से कस दिया और उसके गले में फासी लगा कर उसे मारने का प्रैपन किया इससे जब वह जल्दी न मरा तो उन्हें बड़ी चिंता हुई तब उन्होंने उसके मुख पर बहुत से दहकते अंगारे डाले इससे वह अगनी की लपटों से बहुत छटपडा कर मर गया उन्होंने उसके शरीर को एक गढ़े में डाल कर गाड़ दिया सच है इस्त्रिया प्राया बड़ी दुस्साहसी होती है उनके इस कृत्त का किसी को भी पताना चला लोगों के पुछने पर कह देती थी कि हमारे प्रियतम पैसे के लोब से अब की बार कहीं दूर चले गए है इसी वर्ष के अंदर लोटाएंगे बुद्धिमान पुरुष को दुष्टा इस्त्रियों का कभी विश्वास नहीं करना चाहिए जो मूर्ख इनका विश्वास करता है उसे दुखी होना पड़ता है इनकी वानी तो अम्रित के समान कामियों के हिर्दय में रसका संचार करती है किन्तु हिर्दय छुरे की धार के समान तीक्षन होता है भला इन इस्त्रियों का कौन प्यारा है वे कुलटाएं धुन्दुकारी की सारी संपत्ति समेट कर वहां से चंपत हो गई उनके ऐसे नजाने कितने पती थे और धुन्दुकारी अपने कुकरमों के कारण भयंकर प्रेत हुआ वह बवंडर के रूप में सरवदा दसों दिशाओं में भटकता रहता था तथा शीत धाम से संपत्त और भूख प्यास से व्याकुल होने के कारण हादैव हादैव चिलाता रहता था परंदु उसे कहीं भी कोई आश्रे न मिला कुछ काल बीतने पर गोकरन ने भी लोगों के मुक से धुंदुकारी की मृत्तु का समचार सुना तब उसे अनात समझ कर उन्होंने उसका गया जी में श्राद्ध किया और भी जहां जहां वे जाते थे उसका श्राध्ध अवश्चे करते थे इस प्रकार घूमते घूमते गोकरण जी अपने नगर में आये और रात्री के समय दूसरों की दृष्ट से बच कर सीधे अपने घर के आंगन में सोने के लिए पहुंचे वहां अपने भाई को स्वया देख आधी रात के समय धुन्दुकारी ने अपना बड़ा विकट रूप दिखाया वह कभी भेडा, कभी हाथी, कभी भैसा, कभी इंड्र और कभी अगनी का रूप धारण करता अंत में वह मनुष्य के आकार में प्रकट हुआ ये विपरीत अवस्थाएं देख कर गोकर्ण ने निश्चे किया कि यह कोई दुर्गती को प्राप्त हुआ जीव है तब उन्होंने उससे धैर्य पूर्वक पूछा गोकर्ण ने कहा, तू कौन है? रात्र के समय ऐसे भयानक रूप क्यों दिखा रहा है? तेरी यह दशा कैसे हुई? हमें बता तो सही तू प्रेत है, पिशाच है, अथवा कोई राक्षस है सूत जी कहते हैं, गोकर्ण के इस प्रकार पूछने पर वह बार बार जोर जोर से रोने लगा उसमें बोलने की शक्ति नहीं थी, इसलिए उसने केवल संकेत मात्र किया तब गोकर्ण ने अंजली में जल लेकर उसे अभिमंत्रित करके उस पर छिड़का इस से उसके पापों का कुछ शमन हुआ और वह इस प्रकार कहने लगा प्रेत बोला, मैं तुम्हारा भाई हूँ, मेरा नाम है धुन्दुकारी मैंने अपने ही दोश से अपना ब्रामनत्व नश्ट कर दिया मेरे कुकर्मों की गिंती नहीं की जा सकती मैं तो महान अज्ञान में चक्कर काट रहा था इसी से मैंने लोगों की बड़ी हिंसा की अन्त में कुलटा इस्त्रियों ने मुझे तडपा तडपा कर मार डाला इसी से अब प्रेत योनी में पढ़कर यह दुर्द्रशा भोग रहा हूँ अब दैव वश कर्म फल का उदय होने से मैं केवल वायू भक्षण करके जी रहा हूँ भाई तुम दया के समुद्र हो अब किसी प्रकार जल्दी ही मुझे इस योनी से छुडाओ गोकर्ण ने धुन्दुकारी की सारी बातें सुनी और तब उससे बोले गोकर्ण ने कहा भाई मुझे इस बात का बड़ा आश्चर है मैंने तुम्हारे लिए विधि पूर्वक गया जी में पिंड़ दान किया फिर भी तुम प्रेतियों इसे मुक्त कैसे नहीं हुए यदि गया श्राद से भी तुम्हारी मुक्ती नहीं हुई तब इसका और कोई उपाय ही नहीं है अच्छा तुम सब बात खोल कर कहो मुझे अब क्या करना चाहिए प्रेत ने कहा मेरी मुक्ती सेकणों गया श्राद करने से भी नहीं हो सकती अब तो तुम इसका कोई और उपाय सोचो प्रेत की यह बात सुनकर गोकरन को बड़ा आश्चर्य हुआ वे कहने लगे यदि सेकणों गया श्राद्धों से भी तुम्हारी मुक्ती नहीं हो सकती तब तो तुम्हारी मुक्ती असंभव ही है अच्छा अभी तो तुम निर्भय होकर अपने स्थान पर रहो किया तब भी उन्हें कोई उपाय नहीं सूझा प्रातहकाल उनको आया देख लोग प्रेम से उनसे मिलने आए तब गोकरन ने रात में जो कुछ जिस प्रकार हुआ था वह सब उन्हें सुना दिया उनमें जो लोग विद्वान योगनिष्ट ग्यानी और वेदग्य थे उन्होंने भी अनेकों शास्त्रों को उलट पलट कर देखा तो भी उसकी मुक्ति का कोई उपाय न मिला तब सबने यही निश्चे किया कि इस विशय में सूर्य नाराण जो आज्ञा करें वही करना चाहिए अतह गोकरन ने अपने तपोवल से सूर्य की गति को रोग दिया उन्होंने स्तुति की भगवन आप सारे संसार के साक्षी हैं मैं आपको नमस्कार करता हूँ आप मुझे कृपा करके धुन्दुकारी की मुक्ति का साधन बताईए गोकरन की यह प्रार्थना सुनकर सूर्य देव ने दूर से ही स्पष्ट शब्दों में कहा श्री मत भागवत से मुक्ति हो सकती है इसलिए तुम उसका सप्ताह पारायन करो सूर्य का यह धर्म मैं वचन वहां सभी ने सुना तब सबने यही कहा कि प्रयत्न पूरुवक यही करो है भी यह साधन बहुत सरल अतह गोकर्ण जी भी तदनुसार निश्चय करके कथा सुनाने के लिए तयार हो गए देश और गामों से अनेकों लोग कथा सुनने के लिए आए बहुत से लंगडे, लूले, अंधे, बूढे और मंद बुद्धि पुरुष भी अपने पापों की निवृत्य के उद्देश से वहां आ पहुँचे इस प्रकार वहां इतनी भीड हो गई कि उसे देखकर देवताओं को भी आश्चर्य होता था जब गोकर्ण जी व्यास गद्दी पर बैठ कर कथा कहने लगे तब वह प्रेत भी वहां पहुचा और इधर उधर बैठने के लिए स्थान ढूणने लगा इतने में ही उसके द्रिष्टी एक सीधे रखे हुए साथ गाट के बास पर पड़ी उसी के नीचे के छिद्र में गुश कर वह कथा सुनने के लिए बैठ गया वायूरूप होने के कारण वह बाहर कहीं बैठ नहीं सकता था इसलिए बास में गुश गया गोकर्ण जी ने एक वैशनव ब्राह्मन को मुख्य श्रोता बनाया और प्रथम सकंध से ही स्पष्ट स्वर में कथा सुनानी आरंभ कर दी सायंकाल में जब कथा को विश्रान दिया गया तब एक बड़ी विचित्र बात हुई वहां सभासदों के देखते देखते उस बास की एक गाठ तर तर शब्द करती हुई फट गई इसी प्रकार दूसरे दिन सायंकाल में दूसरी गाठ फटी और तीसरे दिन उसी समय तीसरी इस प्रकार साथ दिनों में साथों गाठों को फोड कर धुन्दुकारी बारहों सकंधों के सुनने से पवित्र होकर प्रेत योनी से मुक्त हो गया और दिव्य रूप धारन करके सब के सामने प्रकट हुआ उसका मेग के समान शाम शरीर पितामबर और तुलसी की मालाओं से सुशोभित था तथा सिर पर मनोहर मुकुट और कानों में कमनीय कुंडल जिल्मिला रहे थे उसने तुरंत अपने भाई गोकरण को प्रणाम करके कहा भाई तुमने कृपा करके मुझे प्रेद योनी की यातनाओं से मुक्त कर दिया यह प्रेद पीड़ा का नाश करने वाली श्री मत भागवत की कथा धन्य है तथा श्री कृष्ण चंद्र के धाम की प्राप्ति कराने वाला इसका सप्ताह पारायन भी धन्य है जब सप्ताह श्रमण का योग लगता है तब सब पाप धर्रा उठते हैं कि अब यह भागवत की कथा जल्दी ही हमारा अंत कर देगी जिस प्रकार आग, गीली, सूखी, छोटी, बड़ी, सब तरह की लकडियों को जला डालती है उसी प्रकार यह सप्ताह श्रमण, मन, वचन और कर्मद्वारा किये हुए नए, पुराने, छोटे, बड़े, सभी प्रकार के पापों को भस्म कर देता है विद्वानों ने देवताओं की सभा में कहा है, कि जो लोग इस भारत वर्ष में श्रीमद्भागवत की कथा नहीं सुनते, उनका जन्म व्रिथा ही है भला मोह पूरुवक लालन पालन करके, यदि इस अनित्य शरीर को हरिष्ट पुष्ट और बलवान भी बना लिया, तो भी श्रीमद्भागवत की कथा सुने बिना इससे क्या लाग हुआ अस्थियां ही इस शरीर के आधार स्थम्भ हैं, नस नाडी रूप रस्यों से यह बना हुआ है, उपर से इस पर मांस और रक्त थोप कर इसे चर्म से मड़ दिया गया है इसके प्रतेक अंग में दुरगन धाती है, क्योंकि है तो यह मल मूतर का भांड ही, व्रिधा अवस्था और शोक के कारण यह परणाम में दुखमय ही है, रोगों का तो घर ही ठहरा यह निरंतर किसी न किसी कामना से पीडित रहता है, कभी इसकी त्रिप्ति नहीं होती, इसे धारण किये रहना भी एक भार ही है इसके रोम रोम में दोश भरे हुए हैं और नश्ट होने में इसे एक छण भी नहीं लगता अंत में यदी से गाड दिया जाता है, तो इसके किड़े बन जाते हैं कोई पशुक खा जाता है, तो यह विष्ठा हो जाता है और अगनी में जला दिया जाता है, तो भस्म की धेरी हो जाता है यह तीन ही इसकी गतियां बताई गई हैं ऐसे अस्थिर शरीर से मनुष्य अभिनाशी फल देने वाला काम क्यों नहीं बना लेता जो अन्न प्रातह काल पकाया जाता है वह सायंकाल तक बिगड़ जाता है फिर उसी के रस से पुष्ट हुए शरीर की नित्ता कैसी इस लोक में सबताह श्रवन करने से भगवान की शीगरही प्राप्ति हो सकती है अतह सब प्रकार के दोशों की निवृत्ति के लिए एक मात्र यही साधन है जो लोग भागवत की कथा से वंचित हैं वे तो जल में बुदबुदे और जीमों में मच्छरों के समान केवल मरने के लिए ही पैदा होते हैं भला जिसके प्रभाव से जड़ और सूखे हुए बांस की गाठें फट सकती हैं उस भागवत कथा का श्रमन करने से चित्त की गाठों का खुल जाना कौन बड़ी बात है सप्ताह श्रमन करने से मनुष्य के हिर्दय की गाठ खुल जाती है उसके समस्त शंशय छिन भिन हो जाते हैं और सारे कर्म छीन हो जाते हैं यह भागवत कथा रूप तीर्थ संसार के कीचड को धोने में बड़ा ही पटु है। विद्वानों का कथन है कि जब यह हृदय में इस्थित हो जाता है तब मनुष्य की मुक्ति निश्चित ही समझनी चाहिए। जिस समय धुन्दुकारी ये सब बातें कह रहा था जिसके लिए वैकुन्ठवासी पार्षदों के सहित एक विमान उतरा उससे सब और मंडलाकार प्रकाश फैल रहा था। सब लोगों के सामने ही धुन्दुकारी उस विमान पर चड़ गया। तब उस विमान पर आये हुए पार्षदों को देखकर उनसे गोकर्ण ने यह बात कही। क्यों हुआ यह बताईए। भगवान के सेवकों ने कहा हे मानद इस फल भेद का कारण इनके श्रमण का भेद ही है। यह ठीक है कि श्रमण तो सबने समान रूप से ही किया है केंतु इसके जैसा मनन नहीं किया। इसी से एक साथ भजन करने पर भी उसके फल में भेद रहा। इस प्रेत ने साथ दिनों तक निराहार रहकर श्रमण किया था। तथा सुने हुए विशय का स्थिर चित से यह खूब मनन निदिध्यासन भी करता रहता था। जो ज्यान द्रढ नहीं होता वह व्यर्थ हो जाता है। इसी प्रकार ध्यान न देने से श्रमण का संदेह से मंत्र का और चित के इधर धर भटकते रहने से जब का भी कोई फल नहीं होता। वैश्नव हीन देश अपात्र को कराया हुआ श्राद का भोजन अश्रोत्रिय को दिया हुआ दान एवं आचार हीन कुल इन सब का नाश हो जाता है। गुरु वचनों में विश्वास, दीनता का भाव, मन के दोशों पर विजय और कथा में चित की एकागरता इत्यादी नियमों का यदि पालन किया जाए तो श्रमण का यथार्थ फल मिलता है। यदि ये श्रोता फिर से श्रीमत भागवत की कथा सुने तो निश्चे ही सब को वैकुंठ की प्राप्ति होगी। और गोकर्ण जी आपको तो भगवान स्वयम आकर गो लोक धाम में ले जाएंगे। यों कहकर वे सब पारशद हरी कीरतन करते वैकुंठ लोक को चले गए। श्रावन मास में गोकर्ण जी ने फिर उसी प्रकार सप्ताह करम से कथा कही और उन शोताओं ने उसे फिर सुना। नारज जी इस कथा की समाप्ति पर जो कुछ हुआ वह सुनिये। वहां भक्तों से भरे हुए विमानों के साथ भगवान प्रकट हुए। सब और से खूब जैजैकार और नमसकार की ध्वनिया होने लगी। भगवान स्वयम हरशित होकर अपने पांच जन्य शंक की ध्वनि करने लगे और उन्होंने गोकरण को हिरदे से लगा कर अपने ही समान बना लिया। उन्होंने शन भर में ही अन्य सब श्रोताओं को भी मेग के समान श्याम वर्ण, रेश्मी पिताम बरधारी तथा किरीट और कुंडलादी से विभूचित कर दिया। उस गाउं में कुत्ते और चांडाल पर्यंत जितने भी जीव थे, वे सभी गोकरण जी की क्रिपा से विमानों पर चड़ा लिये गए। तथा जहां योगी जन जाते हैं उस भगवत धाम में वे भेज दिये गए। इस प्रकार भक्त वत्सल भगवान श्रीकृष्ण कथा अश्रमण से प्रसन्न होकर गोकरण जी को साथ ले अपने ग्वाल बालों के प्रिय गोलोक धाम में चले गए। पूर्वकाल में जैसे अयोध्यावासी भगवान श्रीराम के साथ साकेत धाम सिधारे थे। उसी प्रकार भगवान श्रीकृष्ण उन सब को योगी दुरलव गोलोक धाम को ले गए। जिस लोक में सूर्य, चंद्रमा और सिध्धों की भी कभी गती नहीं हो सकती उसमें वे श्रीमद भागवत श्रमण करने से चले गए। नारज जी, सब्ताह यग्य के द्वारा कथा श्रमण करने से जैसा उज्वल फल संचित होता है उसके विशय में हम आपसे क्या कहें। अजी, जिन्होंने अपने करण पुट से गोकरण जी की कथा के एक अक्षर का भी पान किया था, वे फिर माता के गर्भ में नहीं आये। जिस गति को लोग वायू, जल या पत्ते खाकर शरीर सुखाने से, बहुत काल तक घोर तपस्या करने से और योगा भ्यास से भी नहीं पा सकते, उसे वे सब्ताह श्रमण से सहज में ही प्राप्त कर लेते हैं। इस परम पवित्र इतिहास का पाठ चित्रकूट पर विराजमान, मुनिश्वर, शांडिल्य भी ब्रह्मा नंद में मगन होकर करते रहते हैं। यह कथा बड़ी ही पवित्र है। एक बार के श्रमण से ही समस्त पापराशी को भस्म कर देती है। यदि इसका श्राद के समय पाठ किया जाए तो इससे पित्रगण को बड़ी त्रिप्ति होती है और नित्यपाठ करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है।